नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news4Nation. 2024 Loksabha Chunav का ऐलान पिछले हफ्ते कर दिया गया। इलेक्शन कमीशन के द्वारा शेड्यूल भी जारी कर दी गई। सात चरणों में इस बार चुनाव होने वाला है और 4 जून वो ऐतिहासिक दिन होने वाला है जिस दिन bihar नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान की आम जनता अपनी प्रतिनिधि को चुनेगी। वहीं आपको बता दें कि निर्वाचन आयोग ने Loksabha Chunav 2024 की तारीखों का ऐलान पिछले हफ्ते किया था। अब इसका आगाज बुधवार से हो चुका है। Loksabha Chunav सात चरण में होगा, जिसके पहले चरण के लिए चुनाव आयोग ने 20 मार्च को Notification जारी कर दिया। पहले चरण में 21 राज्यों में 102 सीटों पर चुनाव होगा। bihar, यूपी, पश्चिम बंगाल, उत्तराखंड और अरुणाचल प्रदेश समेत 21 राज्य के उम्मीदवार बुधवार बुधवार यानी कि आज से नॉमिनेशन कर सकेंगे। यहां 19 अप्रैल को मतदान होगी। पहले फेज के लिए 28 मार्च तक नामांकन होगा। 30 मार्च तक प्रत्याशियों के नाम दाखिल नामांकन पत्रों में जांच की जाएगी। 2 अप्रैल तक उम्मीदवार नाम वापस ले सकेंगे। bihar में पहले चरण में चार सीटों पर वोटिंग होगी, जिसमें गया, नवादा, औरंगाबाद और जमुई में वोटिंग होने वाली है। इस चारों सीटों के लिए बुधवार यानी कि आज से नॉमिनेशन शुरू हो चुका है। बता दें, bihar में 40 सीटों पर सात चरणों में वोटिंग होनी है। दूसरे चरण में किशनगंज, कटिहार, पूर्णिया, भागलपुर, बांका में मतदान होगा। तीसरे चरण में झंझारपुर, सुपौल, अररिया, मधेपुरा, पूर्णिया और चौथे में चरण में दरभंगा, उजियारपुर, समस्तीपुर, बेगूसराय, मुंगेर में मतदान होगा। तो आप देख सकते हैं कि Loksabha Chunav का ऐलान हो चुका है। चुनाव आयोग की तरफ से शेड्यूल जारी कर दी गई है और शेड्यूल जारी करने के बाद पहले चरण की बात करें तो bihar में पहले चरण में bihar में गया, bihar के अगर पहले चरण की बात करें तो किन किन सीटों पर वोटिंग होने वाली है, उसमें गया, नवादा, औरंगाबाद, जमुई, ये चार सीट जो है यहाँ पर वोटिंग होगी। इन चारों सीटों को लेकर आज नॉमिनेशन की जो प्रक्रिया है वो शुरू कर दी गई है। bihar में 40 सीटों पर सात चरणों में वोटिंग होनी है। दूसरे चरण में किशनगंज, कटिहार, पूर्णिया, भागलपुर, बांका में मतदान जो है वो होंगे। तीसरे चरण में अगर बात करें तो तीसरे चरण में झंझारपुर, सुपौल, अररिया, मधेपुरा, पूर्णिया और चौथे चरण में दरभंगा, उजियारपुर, समस्तीपुर, बेगूसराय, मुंगेर में मतदान होने वाला है। तो आज Loksabha Chunav के पहले चरण के लिए Notification जारी जो है वो कर दिया गया है और bihar के चार सीटों पर आज से जो नामांकन की जो प्रक्रिया है वो शुरू कर दी गई है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।